उत्तरप्रदेश है। मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस के साथ तलखियों को लेकर अब अखिलेश यादव ने बड़ा बयान दिया है। अखिलेश यादव ने सीट बंटवारे का कांग्रेस को ऑफर दिया है। दो दिन पहले दिल्ली में हुई संगठन बैठक में अखिलेश यादव ने कांग्रेस को यूपी में हैसियत के हिसाब से सीट देने की बात कही। शर्त रखी गई है कि जहाँ भी कांग्रेस का बड़ा चेहरा होगा या फिर क्षेत्रीय समीकरण उनके पक्ष में होगा, उसी को टिकट दिया जाएगा। यानी कि जिस क्षेत्र में अखिलेश यादव का दबदबा होगा वो सीट अखिलेश यादव को मिलेगी और जहाँ पर कांग्रेस का दबदबा होगा या बड़ा चेहरा होगा वो सीट कांग्रेस को दी जाएगी। यानी कि जिसकी जहाँ जितनी हैसियत होगी उसके हिसाब से सीटों का बंटवारा होगा। अखिलेश यादव के इस बयान के बाद कांग्रेस की तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया। इससे साफ हो जाता है कि INDIA गठबंधन की सीटों को लेकर कोई विवाद नहीं होगा। संकेत है कि एनडीए गठबंधन के सहयोगी दल बीजेपी से पिछले चुनाव के मुकाबले दोगुनी लोकसभा सीट चाहते हैं और इससे पहले समाजवादी पार्टी ने पैंसठ और पंद्रह के फॉर्मूले के तहत उत्तरप्रदेश में लोकसभा चुनाव की सीट बंटवारे में करने की इच्छा जताई थी और इसके बाद समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के नेताओं की तरफ से अलग-अलग तरीकों की बयानबाजी होनी तेज हो गई थी। फिलहाल अखिलेश यादव ने खुद बयान देकर इस सीट बंटवारे की संख्या पर विराम लगा दिया है, लेकिन अखिलेश यादव ने यह भी दावा किया है कि वह उत्तरप्रदेश में सीट बंटवारे का नेतृत्व जरूर करना चाहेंगे।